वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो एवरीवन, नमस्ते सभी को। आज के हमारा जो ये करंट अफेयर्स है ये जनवरी महीने के स्टार्टिंग को बिल्कुल कवर करेगा। आप सभी को बहुत बहुत हैप्पी न्यू ईयर। और इस न्यू ईयर की शुरुआत में सभी लोग अपनी पढ़ाई को बिल्कुल भी लाइटली ना लें, ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें कि हो जाएगी पढ़ाई, ये है न्यू ईयर मनाइए, पूरा एंजॉय कीजिए, फेस्टिवल्स मनाओ, लोहड़ी मनाओ, मकर संक्रांत मनाओ, सब कुछ करो, लेकिन पढ़ाई को जरूर याद रखना। तो वीकली करंट अफेयर्स को हम लोग आपके सामने जनवरी के लेके आई हूँ और ये series कंटिन्यू रहेगी। आपको अगर अच्छी लगती है तो आप सभी लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो से, ये series से कितना फायदा होता है पढ़ाई करने में। क्या होता है, कमेंट कर सकते हैं जब बच्चे, तो टीचर को भी थोड़ी एक अच्छी मोटिवेशन मिलती है वीडियोस में और अच्छे करने की। तो बस वही है, आपको यही बोला जा रहा है कि एक बार एक कमेंट जरूर कर दिया करिए, ठीक है। चलो आज के करंट अफेयर्स को शुरू कर लेते हैं। और ये वाले जो हमारे करंट अफेयर्स रहेंगे ये बहुत जरूरी रहेंगे। अगर आप में से कोई भी बच्चा जो अभी तैयारी बिल्कुल स्टार्ट कर रहा है, जो कह रहा है कि भाई मुझे अच्छे से पढ़ना है, मुझे अपनी तैयारी करनी है, तो उसके लिए ये वाला जो पूरा करंट अफेयर्स है यहाँ से जनवरी के, वो बड़े जरूरी रहेंगे। तो जनवरी के करंट अफेयर्स को बड़े तरीके से पढ़ के जाना है सभी लोगों ने, इसमें से कुछ भी करंट अफेयर छोड़ने नहीं है, कुछ भी स्किप नहीं करना। एक एक चीज को जो जो पढ़ाया जाए उसको ऐसा लिख दो, ऐसा रट डालो कि उससे कुछ भी क्वेश्चन आए आपको तो रटा हुआ है, वैसा हिसाब आपका हो जाना चाहिए, ठीक है। समझ गए भाई, मतलब बात समझ में आ गई ना। तो अगर आप तैयारी अभी से शुरू कर रहे हो, यूपीपीसीएस, यूपीएससी के कोई भी एग्जाम, आप सीडीएस की तैयारी कर रहे हो, आप सीएपीएफ की तैयारी कर रहे हो, आप एनडीए की कर रहे हो, आप यूपीएससी की कर रहे हो, या आप कोई भी, मतलब आप बात समझ रहे हो कि आप कोई भी अपना एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो उस एग्जाम की तैयारी में आपको ये पूरा जितना जितना यहाँ पे मैं करवा रही हूँ, एक एक चीज इंपॉर्टेंट रहेगी, एक एक चीज पूछी जाएगी, ठीक है। तो मेरी यही कोशिश रहती है आपके साथ कि मैं पूरे तरीके से आपके साथ सब कोऑपरेट करके एक एक चीज कवर अप करा दूं ताकि आपका कुछ ना स्किप हो। बाकी आप लोग भी पूरा पूरा सपोर्ट कीजिए यार, है ना। तो थोड़ा सा करवाओ जरा, सपोर्ट करो अच्छे से, जरा कमेंट वमेंट कर दिया करो। चलो बढ़ते हैं क्लास में। ये भाई अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए हो किसी भी बच्चे को, तो ये हमारे दो दिए गए नंबर्स हैं, इन दो नंबर्स पे आप आराम से कॉल कीजिए। अपनी पीडीएफ आपको कोई सी भी लेनी है, आप इन नंबर्स पे कॉल करके सारी जानकारी लो, सारी कॉल करो, हर चीज पूछो, तो आपको मतलब कोई भी समस्या नहीं आएगी।
चलो अब बढ़ते हैं हम लोग अपने आज के डेज के ऊपर। आपको पता है कि जैसे मेरी क्लास में जब भी मैं करंट वीकली लेके आती हूँ उसमें हर बार मैं अपना एक डेज का टॉपिक जरूर रखती हूँ, वही है अब ये डेज भी। तो सबसे पहले डेज कौन सा है? वर्ल्ड ब्रेल दिवस। आपको भी पता है लुइस ब्रेल जिन्होंने जो है ऐसे लोगों के लिए एक राइटिंग सिस्टम बनाया था जिनको विजुअल इम्पेयरमेंट्स है, देखने में तकलीफ है, क्योंकि देखना हर एक का अधिकार है। अगर उनको कोई तकलीफ है तो उसको किस तरीके से सही करना है, क्या करना है, वो एक लुइस ब्रेल थे जो अपना सिस्टम लेकर के आए थे। बहुत बेहतरीन सिस्टम को उन्होंने तैयार किया था और वही सिस्टम के रूप में हम किस दिन मनाते हैं? 4 जनवरी को, ठीक है। वैसे तो देखो यार जनवरी का पहला हफ्ता उसमें बहुत ज्यादा यहाँ पर रहे नहीं है करंट अफेयर्स, ठीक है, लेकिन फिर भी ये वाले जो करंट अफेयर्स हैं ये जरूरी है, ठीक है ना। अगला आता है नेशनल बर्ड्स डे। अच्छा, अब ये बर्ड्स डे बहुत जरूरी है भारत में, जो ये ये भारत के लिए है, ये इंटरनेशनल नहीं है, ये नेशनल है। तो जितने भी हमारे पक्षी हैं उनके उनकी लिए ये मनाया जाता है। और इसके लिए इस बार की जो थीम थी, थीम भी कई बार पूछ लेते हैं, तो इस बार की थीम थी भाई राइट टू फाइट, ठीक है ना। तो बर्ड्स के लिए एक फ्रीडम रिप्रेजेंट करती हैं ये चीज, तो इस बार की थीम और ये सारी चीजें आपको लर्न करनी है। हो जाएगा सभी लोगों को लर्न, इसमें तो कोई डिफिकल्टी मेरे हिसाब से तो नहीं आएगी किसी भी बच्चे को। बर्ड्स के ऊपर खूबसूरत होती है बहुत ज्यादा बर्ड्स, थीम के भी याद रखना। नेशनल बर्ड इंडिया का जो है वो आपको पता है। और सबसे पहली बार अगर पूछा जाता है कि बर्ड्स डे की शुरुआत किसने करी थी, तो वो अमेरिका ने की थी। अमेरिका की बर्ड कंजर्वेंसी ने इसको शुरुआत किया था, ठीक है। तो उसके बाद से इसको बाकी कंट्रीज ने अडॉप्ट करा और इसके ऊपर ध्यान देना शुरू करा। तो बर्ड डे याद रखिएगा, फ्रीडम को रिप्रेजेंट करते हुए है। एंड साथ ही साथ पूरे वर्ल्ड में इसी दिन मनाया जाता है। ये तो हर एक का अपना अपना सेम है, मतलब पूरे वर्ल्ड में 5 जनवरी को ही हर एक यहाँ पर जो है कंट्री मनाती है। समझ गए बात, समझ गए आ गई मेरी, ठीक है ना। ताकि इलीगल उनकी ट्रैफिकिंग ट्रेड जो की जाती है उसको स्टॉप कर दिया जाए। और यही है मेन बात। तो अच्छा एक बात बताइए कि भारत में जो बर्ड्स की स्टडी करते हैं उनको कहते हैं ओरिन्थोलॉजिस्ट। क्या आप किसी फेमस ओरिन्थोलॉजिस्ट का नाम बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में? क्योंकि उन्हीं के नाम पर एक नेशनल पार्क भी है भारत में, जम्मू कश्मीर में। मैंने हिंट दे दिया आपको। अब आप जम्मू कश्मीर के नेशनल पार्क जो आपने लर्न किया उसको रिवाइज करो, आपको आंसर मिल जाएगा कि मैं क्या पूछना चाह रही हूँ।
तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि किसी भी एक फेमस ऑर्निथोलॉजिस्ट का नाम जिनके ऊपर अक्षय कुमार ने एक मूवी भी करी है, नाम उस मूवी का उनके ऊपर नहीं था, नाम कुछ और था, लेकिन मूवी में कैरेक्टर जो अक्षय कुमार ने प्ले किया था वो उन्हीं पर्सन पर्सनालिटी का था। चलो मैंने काफी सारे हिंट्स दे दिए, अब मैं और इससे ज्यादा हिंट नहीं दे रही, मैं आगे डिफेंस की न्यूज बता रही हूँ। डिफेंस की न्यूज में इस हफ्ते एक एक्सरसाइज कंडक्ट हुई है जिसका नाम है डेजर्ट साइक्लोन 2024 एक्सरसाइज, जो कि इंडिया और यूएई के बीच की ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। किसके बीच में? इंडिया और यूएई। हुई कहाँ पर ये एक्सरसाइज? ये महाजन राजस्थान में हुई है। महाजन कहाँ पे है? ये है बीकानेर राजस्थान में। ठीक है, बात समझ गए। ये पूरे कंटिजेंट्स वहां पे पहुंचे थे ज्वाइंट एक्सरसाइज को परफॉर्म करने के लिए, और ये आर्मी एक्सरसाइज है, आर्मी की है। ठीक है, गल्फ में रोड्स बनाने हैं और वहां पे क्या इंपॉर्टेंस रहेंगी उसी को आपस में सिग्निफिकेंट रखने के लिए इस पूरे को स्टार्ट किया डेजर्ट साइक्लोन के नाम से। दो तारीख को शुरू हो गई थी, पंद्रह तक चलेगी। ठीक है, तो दो तारीख को शुरू हो गई थी इसलिए मैंने आपको बता दी। यहाँ पर भारत की तरफ से इंडियन आर्मी के कंटिजेंट वहां पे पहुंचे हैं और यूएई के आए हैं यहाँ पर। इनकी काफी पिक्चर्स वगैरह भी वायरल हुई थी, वायरल मतलब कि देखने में आई थी कि राजस्थान में चल रही है दो हफ्ते की एक्सरसाइज महाजन एरिया में। ठीक है, यूएई जो है उनके साथ हम ऑलरेडी एक्सरसाइज करते भी हैं, जायद तलवार एक्सरसाइज ये वो भी करते हैं, और अब डेजर्ट साइक्लोन भी है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि भाई हम लोगों को डेजर्ट एरिया में किस तरीके से एक दूसरे की मदद करनी, क्योंकि तभी तो बीकानेर राजस्थान में किया गया ताकि डेजर्ट एरिया, क्योंकि यूएई में भी काफी ज्यादा डेजर्ट है कुछ एरियाज में, तो दोनों कंट्रीज डेजर्ट और सेमी डेजर्ट रीजन में कैसे एक दूसरे की हेल्प करेंगे आने वाले टाइम में, उसी के लिए ये एक्सरसाइज परफॉर्म की गई है। समझ गए भाई? तो दोनों एक दूसरे की बेस्ट बेस्ट प्रैक्टिसेस को यहाँ पर देखते हैं और उससे जुड़ी हुई चीजों को सारा कुछ देखते हैं कि भाई कौन सी जो है टेक्टिक्स एक दूसरे से हम लोग सीख सकते हैं। इसे ही हम क्या कहते हैं, ज्वाइंट एक्सरसाइज। रेवेन्यू याद रखिएगा, किसके साथ हुई वो जरूर याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। बड़ा ही इंपॉर्टेंट जीआई टैग्स तो देखो हर बार ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो जीआई टैग में उड़ीसा का एक जीआई टैग मिला है जिसका जो है वो काई एक चटनी है। ठीक है, उड़ीसा की काई चटनी, रेड आंट की चटनी होती है, काई चटनी भी कहते हैं इसको। उसको बहुत ही सुंदर उसका टेस्ट होता है, सुंदर तो क्या ही स्वादिष्ट होता है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि इंसेक्ट्स और वॉर्म्स, आपको पता ही है, जो जो इंसेक्ट्स होते हैं, कीड़े मकोड़े, वो कहा जाता है कि हमारी सेहत के लिए काफी ज्यादा वो रहते हैं। तो इसमें बहुत ही रेड वीवर आंट्स की मदद से उड़ीसा के मयूरभंज में इस डिश को तैयार किया जाता है। इसमें बहुत सारी हर्ब स्पाइसेस भी ऐड किए जाते हैं। तो अभी इसको दो January को ही यहाँ पर ये जीआई टैग मिला है। अगर मैं बात करूँ इसमें क्या क्या है, तो इसमें calcium, zinc, vitamin B twelve, जिसमें भारतीयों में बहुत कमी है विटामिन बी ट्वेल्व की, iron, magnesium, potassium, sodium, copper, amino acids, जिससे इम्यून सिस्टम बढ़ता है।
तो वहाँ के जो ट्राइबल पीपल है रेड वीवर आंट की मदद से बनाते हैं इस चटनी को, तो वो चटनी को यहाँ पर मिला है। अगर मैं कई या रेड वीवर आंट की बात करूँ, इनका साइंटिफिक नेम है ओकोफाइला स्मैरगिंडा। ओकोफाइला स्मैरगिंडिया ये इंडिजीनियस है मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट के, ये वर्कर्स की उसमें आते हैं, ठीक है। और इसमें बोला जाता है ये पूरे जो जितने भी ये आंट्स हैं रेड वीवर, इनसे ऑयल वगैरह भी बनते हैं, जिससे हमको काफी ज्यादा जो फॉरेस्ट में रहने वाली से डिजीजेस जो अपने को होते हैं उससे काफी ज्यादा हेल्प मिल जाती है। तो इसको बनाते कैसे हैं ये, ये मतलब वहाँ के जो लोग हैं वो रेड कलर की आंट से इसको कलेक्ट भी करते हैं, प्रिपेयर करते हैं, फिर इनको सेल करके चटनी बना के लोगों को सेल करते हैं जिनको बहुत टेस्ट आता है इसके अंदर, ठीक है। इसमें जिंजर, गार्लिक, चिली सबको मिल करके एक बड़ी बेहतरीन सी चटनी सी बनाई जाती है और उस चटनी को फिर आगे लोग कंज्यूम करते हैं। हमसे ये पूछा जाएगा कि कहाँ की है, तो हमें ये पता होना चाहिए काई चटनी कहाँ की है, कहाँ पे मिला है इसको जीआई टैग, ठीक है। तो ये सब याद रखिएगा, जीआई टैग भौगोलिक संकेतक। मैंने कई बार अपने वीडियोस में भौगोलिक संकेतक को एक्सप्लेन किया है, तो I hope सब लोगों को पता होगा भौगोलिक संकेतक क्या होते हैं। चेन्नई में है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन की रजिस्ट्री जहाँ पे हुआ था ये। और अगर मैं रेड वीवर आंट्स की बात करूँ, जो लाल बुनकर चटनी चींटियाँ होती हैं, ये मयूरभंज, क्योंझर, सुंदरगढ़, ठीक है, वहाँ पे सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी और डिलीशियस चटनी के रूप में इसको जाना जाता है, ठीक है ना। तो ये जरा दिमाग में रखिएगा ये फैक्ट्स को, क्योंकि अगर ये चीज नहीं पता होगी और एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ना तो सॉल्व नहीं हो पाएगा। अगर ये फैक्ट्स पता होंगे तो इजी हो जाएगा, ठीक है ना। चलो बढ़े आगे। अगला आता है लीची कल्टीवेशन। अब क्या है, आपको पता है कि लीची कहाँ की फेमस है? लीची है मुजफ्फरपुर की फेमस। तो मुजफ्फरपुर का नेशनल रिसर्च सेंटर है लीची का, जो कि टेक्निकल हेल्प दे रहा है इस पूरे लीची के कल्टीवेशन को एक्सपैंड करने के लिए। लीची का कल्टीवेशन और बढ़ाया जाए। लीची तो देखो वैसे तो चाइना के रीजन से बिलोंग करती है, लेकिन लीची के कल्टीवेशन को इंडिया में भी काफी हद तक जो है वो ग्रो कर दिया गया है। तो मुजफ्फरपुर रीजन का एक जो पूरा सेंटर है मुजफ्फरपुर बेस्ड, तो मुजफ्फरपुर की जो लीची है वो फेमस भी काफी ज्यादा है, ठीक है। उसको जीआई टैग भी ऑलरेडी मिल चुका है शाही लीची के नाम से। और इसके ऊपर एक सेंटर भी है जो कि आपको पता होना चाहिए, जिसको मैंने बताया है मैंने आपको, national centre on litchi cultivation, ठीक है। तो लीची के ऊपर है, मुजफ्फरपुर में ही बना हुआ है। तो ये यहाँ पर अब ट्रेनिंग और ज्यादा प्रोवाइड कर रहे हैं इसको और ज्यादा बेटर बनाने के लिए। तो ये आपको इसकी जो वो होते हैं ना हेडक्वार्टर्स मैच करने का जो क्वेश्चन होता है उस पर पूछा जा सकता है।
तो मैंने सोचा कि आपको एक ये वाला आर्टिकल बता देती हूँ ताकि आप लोगों को भी आसानी हो जाए कि कहाँ पे है क्या है, क्योंकि लीची भी काफी ज्यादा यूज की जाती है, इस्तेमाल होती है इसका भी काफी ज्यादा, ठीक है ना। अब इसका मैंने कुछ ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट्स रखे हैं यहाँ पर। लीची जो है वो मॉइस्ट सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट पे ग्रो होती है, फ्रॉस्ट फ्री होना चाहिए, वहाँ पे कोई स्नोफॉल, ठंड रहित होना चाहिए, शुष्क गर्मी होनी चाहिए, और समुद्र तल से 800 मीटर की ऊंचाई पे होती है और अच्छी इसकी वृद्धि वहाँ पर, मतलब थोड़ा सा ऐसा नहीं कि बहुत ऊंचाई ऊंचाई पे बनती है, ऊंचाई पे होगा तो वहाँ पे तो पहाड़ भी हो सकते हैं, वहाँ पे तो स्नो भी हो सकते हैं, तो वहाँ स्नो नहीं चाहिए होती इसको, ठीक है। भाई ये तो बड़ा ही बेहद जरूरी सवाल है, मैंने इसको यहाँ पर ये एक आपके सामने रखा है। अब है ये ब्रिक्स का एक्सपेंशन। अब हुआ क्या है कि अगस्त 2023 में ही अब इसको फाइनल कर दिया कि भाई 1 जनवरी 2024 से, क्योंकि ये जनवरी के करंट अफेयर है तो मैं बता रही हूँ, 1 जनवरी 2024 से साउथ अफ्रीका के जो प्रेसिडेंट हैं साइरिल रामाफोसा, उन्होंने बोला है कि इजिप्ट ये रहा, ईरान, सऊदी, यूएई, इन सबको, इथोपिया भी है इसमें, इनवाइट किया गया है कि वो ब्रिक्स में यहाँ पर जुड़े और ब्रिक्स को एक्सपांड करें। तो ब्रिक्स क्या है वो तो आपको पता है, Brazil, Russia, India, China, South Africa, लेकिन इसको अब एक्सपांड किया जा रहा है। इसमें आप कंट्रीज देख सकते हो कि किन किन को जोड़ा जा रहा है, समझे। ऑलरेडी इसमें Russia, China, India, South Africa, Brazil तो है ही, ब्रिक्स का तो मतलब ही यही है, एग्जिस्टिंग कंट्री तो है ही इसमें जो येलो में दिखा रहा है, लेकिन जो इसमें व्हाइट में आपको दिख रही है ये इसमें रिसेंटली ऐड हुई है। ये 5 कंट्री ऑलरेडी थी, ये बाकी इसमें ब्रिक्स को एक्सपैंड किया गया। ब्रिक्स का मेन जो एरिया है वो बहुत अच्छी खासी 21 ट्रिलियन डॉलर जीडीपी को कंट्रोल करता है, पूरे वर्ल्ड का 23% ब्रिक्स कंट्रीज के पास है। 3 बिलियन की इनकी पॉपुलेशन है, पूरे वर्ल्ड की 42% पॉपुलेशन केवल यहीं पर ही है। ये 5 नए मेंबर्स इसमें जुड़ गए हैं, नाम आप पढ़ लो, Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia और यूएई। अर्जेंटीना यहाँ पे पहले तो बोला था कि अर्जेंटीना भी जुड़ेगा, लेकिन उन्होंने यहाँ पर जो है वो जुड़ने से मना कर दिया। तो ब्रिक्स के एक्सपेंशन में अभी फिलहाल ये सब कंट्रीज जुड़ रही हैं साथ में। तो ब्रिक्स का एक्सपेंशन आपको दिमाग में रखना है, कौन सी क्या जुड़ा है, क्या चीज है, ठीक है। अब ये है, अब इसमें ये 5 और जुड़ चुकी हैं, ओरिजिनली 5 थी, वो आपको पता होना चाहिए। ब्रिक्स जो है वो रशिया में शुरुआत की गई थी इसकी, अब इसमें 10 मेंबर हो चुके हैं।
पहला इसका समिट जो है वो वो असल में बी आर आई सी हुआ था, ठीक है। एस जो है साउथ अफ्रीका वो भी बाद में जुड़ा है। पहला समिट 2009 में रशिया में हुआ था, ठीक है। साउथ अफ्रीका ने लेटर ऑन ज्वाइन किया था। उसके बाद Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia, UAE ने 1 जनवरी 2024 को फाइनली इसको ज्वाइन कर लिया है, फाइनली ज्वाइन हो चुकी है। अब भाई ये आता है कि भाई जो ब्रिक्स का समिट है ये कैसे होते हैं। देखो मैं आपको समझा दूं, अभी तक तो ये था कि ब्रिक्स के समिट में रोटेशन वाइज चलता था। पहले एक ब्राजील हुआ तो फिर अगला रशिया, फिर अगला इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका, ऐसे करके सीक्वेंस चलता था। 2012 में इंडिया में हुआ था, मनमोहन सिंह उस समय हमारे प्रधानमंत्री थे। फिर 2016 में हुआ, नरेंद्र मोदी हमारे प्रधानमंत्री थे। उसके बाद ये 2021 में हमारा नंबर आया, लेकिन उस समय वर्चुअल हुआ बिकॉज वहां पे कोविड नाइनटीन की वजह से, ठीक है। तो ये लास्ट हुआ था, लास्ट इंडिया में हुआ था, दिल्ली में सबमिट हुआ था 2021 में, ठीक है ना। और 2024 का रशिया करेगा, 2023 का साउथ अफ्रीका ऑलरेडी कर चुका है, तभी ये अनाउंसमेंट की गई है। और अब 2024 का जो होगा अक्टूबर में होगा, मतलब एक टेम्पररी डेट है, शायद 15-16 के अराउंड होगा, 15-16 अक्टूबर को। तो जो रशिया में होगा उसमें ये बोला गया है कि अभी उसकी अभी जो जगह कौन सी होगी वो सब तो डिसाइड नहीं हुई है। तो जो ब्रिक्स का समिट है उसका ऐसा है कि उसमें अब ये 10 कंट्रीज आएंगी। तो ये बड़ा जरूरी था, मैंने सोचा कि मैं आपको ब्रिक्स के बारे में पूरा पूरा समझा दूं कि ऐसा ऐसा होता है, इसमें लीडर्स कौन कौन है ये भी बता दूं आपको, ठीक है। अभी जो जुड़े हैं वो आपको पता होने चाहिए, उनकी पिक्चर्स आपको पता होनी चाहिए। ब्राजील के प्रेसिडेंट है अभी लूला दा सिल्वा, इन पे क्वेश्चन भी आ चुका है कि दोबारा से तीसरी बार किनको चूज किया गया है, यही व्यक्ति थे। रशिया के व्लादिमीर पुतिन आप जानते हैं सभी लोग, भारत के भी आप जानते हैं, चाइना के भी बहुत फेमस हो गए हैं जी जिनपिंग, और साउथ अफ्रीका के साइरिल रामाफोसा। तो ये पांचों व्यक्ति हैं जो आप मीटिंग रखेंगे। इजिप्ट के प्राइम मिनिस्टर फतेह अल सीसी और इथोपिया के अबे अहमद, ईरान के इब्राहिम राइसी, प्रिंस के सऊदी अरेबिया के प्रिंस जो क्राउन है मोहम्मद बिन सलमान, और यूएई के मोहम्मद बिन जायद अल नहयान। तो इन सब के साथ जो है वो मीटिंग्स हुआ करेंगी अब से। तो ब्रिक्स जो है पूरा वो ये था। तो अभी अर्जेंटीना ने ज्वाइन नहीं किया, ये भी आपको याद रखिएगा। ब्रिक्स एक्सपैंड हो चुका है, ठीक है, बड़ा स्टेज रहेगा अब जो अफ्रीका में होने वाला है, लेकिन इसमें अर्जेंटीना नहीं है, ये बात आपको दिमाग में रखनी है, ठीक है। तो अर्जेंटीना इसमें नहीं है, ग्लोबल सिनारियो चेंज होता लेकिन ये वाला चेंज नहीं हुआ, अर्जेंटीना ऐड नहीं हुआ है, राइट। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला आता है यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के हट्टी जो ट्राइब्स हैं, अनुसूचित जनजातियां जो हैं, उनको यहाँ पर एसटी का दर्जा मिल गया है, ठीक है ना। उनको यहाँ पर एसटी का दर्जा मिला है, नाम है उनका हट्टी ट्राइब्स। अब हट्टी ट्राइब्स कहाँ से बिलोंग करते हैं ये आपको पता होना चाहिए।
ठीक है, हट्टी कम्युनिटी, ये एक तरीके की ऐसी कम्युनिटी है जो कि काफी ज्यादा ना बुनी हुई चीजों पे डिपेंडेंट रहते हैं। और ये हिमाचल प्रदेश में सबसे ज्यादा इनकी पॉपुलेशन जो है वो रहती है। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने इनको एसटी का स्टेटस अब ग्रांट कर दिया है। और इस पूरे में हट्टी समुदाय जो है, ये आप पढ़ सकते हो, ये हट टाउन्स पे रहते हैं, छोटी छोटी markets, vegetable crops, meat, wool वहाँ पे बेचा करते हैं, इसलिए उनको हट्टी के नाम से जानते हैं। ठीक है, काफी बड़ी पंचायतें हैं वहाँ पे रहती हैं। ठीक है, और ये जो लोग हैं इनके बारे में कुछ खास बात ये है कि काफी ज्यादा ये कास्ट सिस्टम को बहुत फॉलो करते हैं, जाति व्यवस्था को। भट्ट और खुश उच्च जातियाँ मानी जाती है वहाँ पर, और बाकी इनसे कम जो होती है वो काफी ज्यादा लो कास्ट मानी जाती है। मतलब मेरे को तो ये कास्ट वाला सिस्टम बिल्कुल पर्सनल लेवल पे पसंद ही नहीं है कि क्या तुम कास्ट है, इंसान है सब लोग, क्या कास्ट कास्ट कर रहे हो। मुझे पर्सनल लेवल पे नमक पस, नहीं पसंद, लेकिन ये जो चीज है मतलब ये मतलब मैं तो आपको फैक्ट्स बता रही हूँ। ठीक है, फैक्ट्स तो हम लोगों को यहाँ पे रटने ही पड़ेंगे। ठीक है भाई, लिख लेना कि यहाँ पर जो है ये काफी रिजिड कास्ट सिस्टम फॉलो करते हैं, इंटर कास्ट मैरिजेस यहाँ पे अलाउड नहीं है। और वहाँ पे मैं ये सोचा कि आपको बता दूँ, क्वेश्चन आ सकता है खुम्बली। जैसा आपने सुना होगा हरियाणा में एक खाप पंचायत होती है, हरियाणा में खाप बैठते हैं ना, जो डिसीजन लेते हैं, बड़े बुजुर्ग बैठते हैं वहाँ पर, वो कोई भी कोर्ट में जाना पसंद नहीं करते, वहाँ पे बड़े बुजुर्ग बैठ के आपका प्रॉपर्टी का मसला है, शादी का मसला है, इधर उधर के कोई भी मसले हैं उसको सुलझाते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर भी एक खाप पंचायत काफी फेमस हो गई। उसी प्रकार से यहाँ पे खुम्बली होती, तो यह आप पढ़ लो। पंचायती राज की व्यवस्था के बावजूद भी वहाँ पे खुम्बलियों को ज्यादा ताकतवर या शक्ति जो है वो दी गई है। ठीक है ना, तो ये है सिस्टम जो आपको पता होना चाहिए एग्जाम में, जहाँ से सवाल बनते हैं। खाप तो आपको पता ही है, खुम्बली आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि क्या है खुम्बली। ठीक है ना, चलो बढ़ते हैं आगे। फाइनेंस कमीशन के नए चेयरमैन आ गए हैं, वो है अरविंद पंगारिया। फाइनेंस कमीशन आप सभी लोग जानते हैं, अभी हमारी जो फाइनेंस कमीशन है वो कौन से नंबर की चल रही है, फिफ्टींथ नंबर की। इसके हेड अभी है एन के सिंह। इनके बाद हमारे प्रेसिडेंट ने नई कमीशन बता दी है अरविंद पंगारिया, सोलहवें नंबर की। जबकि जो हमारी ये फाइनेंस कमीशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 280 में साफ साफ लिखी हुई है। काम क्या होता है, सेंटर state के फाइनेंशियल रिलेशंस को बना के रखना, टैक्सेस जो हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट करना between centre and state and among states also. States के बीच में भी तो बांटे जाते हैं ना, तो वही सब काम देखते हैं। ठीक है, पहली बार finance commission B R Ambedkar के कहने पे 1951 में बनाई गई थी, जिसके चेयरमैन जो थे वो के सी नियोगी थे।
ठीक है, फर्स्ट ईयर में। उसके बाद अभी जो है फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ, उसके बाद सिक्सटीन्थ अब बन रही है, मैंने आपको बता ही दिया। हर पाँच सालों में बनाई जाती है। हमारे जो प्रेसिडेंट होते हैं वो इसको यहाँ पर एस्टेब्लिश करते हैं। और ये जो फाइव इयर्स का टेन्योर है कि ये फाइव इयर्स के लिए रहेगी, ये कहीं मेंशन्ड नहीं है कि फाइव इयर्स ही रहेगा, बट हाँ यूजुअली ऐसा होता है कि फाइव इयर्स के लिए ही बनाई जाती है। तो आर्टिकल 280 लिखा हुआ है कि there shall be a finance commission constituted by prime minister. और उसके बाद यहाँ पे लिखा है आ, कि जो ये पूरी होगी, इसके जो फंक्शन और काम है वो हमारे आर्टिकल नंबर 281 में लिखे हुए हैं। तो 281 भी आगे है जो इससे डील करता है, समझे भाई। तो इस तरीके के जो टॉपिक्स हैं ये भी आप लोगों से पूछे जाते हैं एग्जाम के लिए। सो आप लोगों को ये भी दिमाग में रखना है, इनको भी यहाँ पर लिखते जाना है। तो जितना जितना बताया जाए आपको वो सब चीजें आप लोगों को साथ साथ लिखती जानी है, ठीक है भाई। ये सब फैक्ट्स नोट कर लेना। अगला आता है भाई वर्ली पेंटिंग्स। यहाँ पर अभी दिल्ली में एक एग्जीबिशन लगाई थी माशे फैमिली ने, दिल्ली में वर्ली पेंटिंग्स का पूरा एक आयोजन किया था। जिव्या सोना माशे, जिनको वर्ली आर्ट के फादर कहे जाते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत ज्यादा महाराष्ट्र में इसको पॉपुलर किया था। वर्ली आर्ट, वर्ली पेंटिंग महाराष्ट्र की जान है। विमेन वहाँ पर इसको इतना खूबसूरत तरीके से बनाती है। विमेन वहाँ तो छोड़ो, अब तो दिल्ली मेट्रो में भी अगर आपने कभी ट्रैवल किया है तो वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा कितनी सुंदर तरीके से वर्ली पेंटिंग बनाई गई है। तो महाराष्ट्र में रहने वाले जो लोग हैं ना, जो सह्याद्री रीजन में रहते हैं, वो इसको परफॉर्म करते हैं, बनाते हैं इसको। और ये जो है काफी ज्यादा महाराष्ट्र से ही निकली थी और आज भी ये पेंटिंग वहीं पर ही सबसे ज्यादा की जाती है। और इसकी पेंटिंग्स दिल्ली के म्यूजियम में, जो संस्कृति केंद्र म्यूजियम है, एग्जीबिशन है, दिल्ली की दीवारों में, मैसूर की दीवारों में, महाराष्ट्र की दीवारों पे बहुत सुंदर बनाई जाती है। ज्योमेट्रिकल फिगर्स टाइप होती है, ठीक है। इसकी जो टेक्निक होती है ना, वो ज्योमेट्रिकल फिगर्स टाइप होती है, किस तरीके से स्क्वायर में बना के, ऐसे बना के, ठीक है। एक व्यक्ति को इस प्रकार से शेप में दिखाते हैं, उसके हाथों को भी, डमरू है हाथ में, ऐसे बड़ी सुंदर सी लगती है। तो एक ट्राइबल आर्ट के रूप में इसको बनाया जाता है, ठीक है ना। डांस के फॉर्म में सबसे ज्यादा इनको दिखाया जाता है, जो कि विलेजेस में लोग जो टरपा डांस परफॉर्म करते हैं, हाथ और ऐसे मूव कर रही है, हाथ में उनके एक वो है मूव करने वाला, तो वो जो चीजें होती है ना वो सब इनको उनके काफी ज्यादा दिखाई जाती हैं। तो इस तरीके से ये एक आपको पता होना चाहिए कि ऐसा ऐसा है, ठीक है ना। बात समझ गए ना सभी लोग कि इस प्रकार से है। तो बस वही मेरे को आपको बताना था कि ऐसे भी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है ना, ऐसा ऐसा सीधा सीधा पूछा जाता है।
राइट एवरीवन, तो ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आई होप आप लोगों को सारा समझ में आएगा। बहुत बड़ी वीडियो नहीं है, अगर आपने अच्छे से सुना है, समझा है, आराम से आप 20-25 मिनट में वीडियो को कंप्लीट कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। बस यही था मेन मेरे को बताना आपको कि यार आप लोग थोड़ा सा अब इसको रटना शुरू करो अपने टॉपिक्स को और इसको लर्न करना शुरू करो। एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं और आपको आता होगा तो बहुत अच्छा रहेगा, आपको आराम से आसानी से लिखने को मिल जाएंगी चीजें और बहुत आसानी से आप लोग एग्जाम में क्वेश्चंस को परफॉर्म कर पाओगे। ठीक है भाई, आई होप सब लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी सारी चीजें। आई होप आप लोगों को जितना भी यहाँ पे आप पढ़ते हो सीखते हो वो आप लोगों तक पहुंचता होगा, आप लोगों को समझ में भी आता होगा और कंटेंट आपको अच्छा लगता होगा। तो कैसा लगा आपको कंटेंट, क्या कैसी चीजें थी, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इंतजार रहेगा मुझे आपके कमेंट का। मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।